नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel Apprenticeship India Adda में। दोस्तों, ईस्टर्न रेलवे की तरफ से एक अप्रेंटिसशिप का फॉर्म निकाला गया था, जिसमें 2972 सीट के लिए वैकेंसी का नोटिफिकेशन था। एक्ट अप्रेंटिस के लिए रिक्वायरमेंट निकाली गई थी, जिसमें जिसका डीवी के लिए पैनल जारी किया गया था और जिसका डीवी भी कंप्लीट हो गया नवंबर के माह में, उसका फाइनली रिजल्ट पब्लिश कर दिया गया है, जो कट ऑफ मेरिट लिस्ट भी जारी किया गया है। और ये जो अप्रेंटिसशिप निकाला गया था वो 21-22 सत्र के लिए अप्रेंटिसशिप का डीवी कंप्लीट करा लिया गया था और जो 22-23 के लिए अप्रेंटिसशिप का फॉर्म था उसका अभी पैनल जारी नहीं किया गया डीवी के लिए। तो इस वीडियो में इसी के बारे में चर्चा करने वाले हैं, क्योंकि इसमें जो पैनल लिस्ट जारी किया गया है, कट ऑफ रिजल्ट क्या है, कैसे इसमें आपको सिलेक्शन किया गया है, कितने मार्क्स पर किया गया है, तो पूरा डिटेल वाइज इस वीडियो में देखने वाले हैं। अगर आप अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो देख रहे हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। दोस्तों दोस्तों फाइनली हम आ गए हैं जो RRC ईस्टर्न रेलवे की Official Website है। आप जैसे यहाँ पर आएंगे तो आपको यहाँ पर नोटिस बोर्ड वाले ऑप्शन में जाना है और जैसे आप इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर ही आपको तीसरे नंबर पर ये वाला लिंक आपको मिल जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिंक पे मेंशन भी किया गया है। ये वाला आपको स्क्रीन पर जो यहाँ पर देखेंगे तो आप यहाँ पर मेंशन किया गया result of act apprentice training Jamalpur workshop और जमालपुर आसनसोल और मालदा ईस्टर्न रेलवे नोटिफिकेशन 21-22। ये रिजल्ट है जो आपका इसमें तीन डिवीज़न के बारे में बताया गया है। तीन ही तीन डिवीज़न का यहाँ पर रिजल्ट पब्लिश किया गया है। आप यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने यहाँ से यह नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया है, रिजल्ट और जो कट ऑफ है आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो कट ऑफ ये 26/12/2022 को जमालपुर की तरफ से पब्लिश किया गया है, जो RRC eastern railway Kolkata की तरफ से यह पब्लिश किया गया है। ये आपका यहाँ पर जो चेयर पर्सन हो यहाँ पर देख सकते हैं, ये आपके एडवर्टाइजमेंट नंबर है। और यहाँ पर पूरा डिटेल में बात करें तो यहाँ पर जो आपकी 21-22 सत्र के लिए अप्रेंटिसशिप निकाली गई तो इसमें तीन डिवीज़न है, जमालपुर, आसनसोल डिवीज़न और मालदा डिवीज़न। यहाँ पर टोटल वैकेंसी जो पैनल जारी किया गया था, नोटिफाइड किया गया था, उसमें 1217 कैंडिडेट टोटल थे और उसमें से जो डीवी के लिए आए थे वो तीन गुना कैंडिडेट को बुलाया गया था, यानी 1802 कैंडिडेट को बुलाया गया था। उसमें से जो रिपोर्ट किए थे डीवी के डेट पर वो 540 कैंडिडेट ही वहाँ पर पहुँच पाए थे। बाकी जो टोटल वहाँ पर हम टोटल डीवी के लिए जो डीवी पहुँचे थे वो 540 ही थे।
और यहाँ पर जो यहाँ पर सूटेबल जो पाए गए हैं, यानी जो जिनका सिलेक्ट कर लिया गया है, उनको यहाँ पर पाँच सौ उनतीस कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है और ग्यारह कैंडिडेट का फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया है, यानी उनकी डीवी को रिजेक्ट कर दिया गया है। और वहाँ पर बात करें तो वैकेंट जो सीटें हैं, टोटल टोटल वैकेंट सीटें यहाँ पर देख सकते हैं छः सौ अट्ठासी सीटें अभी भी वैकेंट है। तो यहाँ पर इसी के रीजन की रिगार्डिंग यहाँ पर ये रिजल्ट का जो पैनल है नीचे देख सकते हैं, अलग-अलग डिवीज़न में उनका जो क्या पैनल क्या है स्थिति, वो सब यहाँ पर मेंशन किया गया, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है, आप वहाँ से भी डाउन डाउनलोड कर सकते हैं। और टेलीग्राम पर भी पहले नंबर पर टेलीग्राम का लिंक है, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और नीचे जैसे स्क्रॉल करेंगे तो बात करते हैं, अब ये आप यहाँ पर देखेंगे तो ये यहाँ पर जो आपका जमालपुर का पैनल लिस्ट है, यहाँ पर देखेंगे तो नाम दिया गया है और आपका रजिस्ट्रेशन जमालपुर यूनिट नेम दिया गया है और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो आप यहाँ पर देखेंगे ये आपका रहा, यहाँ पर जमालपुर, ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, कैंडिडेट नेम दिया है और फादर नेम दिया गया है और आपकी कम्युनिटी ओबीसी दिया गया है और आपका डेट ऑफ बर्थ दिया गया है और ट्रेड दिया गया है, ये फिटर है। और यहाँ पर जो मेरिट बनाया गया था वो एवरेज मेरिट बनाया गया था, वो दसवीं प्लस आपकी आईटीआई के आधार पर मेरिट बनाई गई थी एक एवरेज परसेंटेज के हिसाब से। और यहाँ पर जो देख सकते हैं पूरा डिटेल में दिया गया और रिमार्क में दिया गया है, यानी जो सूटेबल पाए गए उनका किस यहाँ पर जैसे इनका देखेंगे तो यहाँ पर दिया गया suitable subject to cross check and the correct OBC certificate issue by S D D O submit at the time to joining training. यानी आपको रिमार्क में ये ऑप्शन दिया गया है कि आपको जिसके नाम के आगे जो रिमार्क दिया गया है वो डॉक्यूमेंट आपको ज्वाइनिंग के समय आपको वहाँ पर दिया जाएगा। और जैसे यहाँ पर देख सकते हैं एक तीन नंबर पर देखेंगे यहाँ सूटेबल पाएगी, यानी ये कैंडिडेट को कुछ नहीं जमा करना है और जिसके नाम के आगे रिमार्क दिया गया है उसको वो डॉक्यूमेंट आपको वहाँ पर दोबारा से जमा करना पड़ेगा। तो ऐसे यहाँ पर देख सकते हैं जमालपुर से और यहाँ पर जो कैटेगरी वाइज सीटें बनाई गई हैं यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर जो मेरिट बनाया गया है ये आप ओबीसी की मेरिट देख सकते हैं और यहाँ पर ईडब्ल्यूएस का भी मेरिट दिया गया है, है तो और यहाँ पर देखेंगे तो ओबीसी एससी सभी का अपने अपने इस कैटेगरी वाइज यहाँ पर मेरिट बनाया गया है। तो आप मेरिट यहाँ पर देख सकते हैं, हर ट्रेड का अलग अलग है। और इसके बाद यहाँ पर और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर फिटर का भी है और भी देखेंगे तो ऐसे बहुत सारे ट्रेडों का यहाँ पर दिया गया है। तो आप इस, अगर आपका नाम इसमें है तो आप ज्वाइनिंग के लिए जा सकते हैं, आपको मेल किया जाएगा या आपको यहाँ पर पोर्टल पर भी सूचित किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं वेल्डर के लिए बुलाया गया है। वेल्डर वालों में यही भी कंडीशन है, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं सूटेबल के लिए यहाँ पर यहाँ रिमार्क में दिया गया suitable subject to the E W S certificate issue by S D O at time of the joining training, यानी आपकी ज्वाइनिंग के समय आपको ये आप E W S certificate provide करना पड़ेगा। ये आपकी मेरिट यहाँ पर आप लोग जानते होंगे कि आपकी एवरेज परसेंटेज के हिसाब से मेरिट बनाया गया है। नाम सब वगैरह यहाँ पर मेंशन किया गया है। आपको जिस, आपको जितने कैंडिडेट का यहाँ पर नाम दिया गया है वो सभी कैंडिडेट यहाँ पर सिलेक्टेड हैं और जिनके नाम के आगे सूटेबल लिखा है उनको कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं जमा करना है, यानी उनकी डीवी पूरी कंप्लीट है। और जिनके नाम के आगे रिमार्क में दिया गया है वो अपना वो डॉक्यूमेंट वहाँ पर लेके जाएंगे। और बाकी यहाँ पर ये, यही सब चीज़ें मेंशन की गई हैं सभी। इसका भी पीडीएफ में लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और ये यहाँ पर जो तीन डिवीज़न का नाम मैंने पहले बताया था वही तीन डिवीज़न से यहाँ पर मेरिट लिस्ट जारी किया गया है। और यहाँ पर आप डीजल मैकेनिक्स के देख सकते हैं। डीजल मैकेनिक्स का जो बताया गया यहाँ पर आईटीआई इक्यासी परसेंट टोटल परसेंटेज इक्यासी पॉइंट सिक्स ओबीसी कम्युनिटी में देख मिल रहा है। पचहत्तर पॉइंट नाइन एट यहाँ पर दिया गया। ओबीसी में एससी के बात करें तो यहाँ पर eight two point six six करके बनाया गया मेरिट। यहाँ पर ईडब्ल्यूएस के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो ईडब्ल्यूएस का बनाया गया है वो सेवन सिक्स यानी छिहत्तर पॉइंट सेवन जीरो मेरिट बनाई गई है। तो आप इसके रिगार्डिंग आप अपना चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद आप ज्वाइनिंग के लिए जाएं। आपको ज्वाइनिंग के लिए eastern railway की तरफ से मेल प्रोवाइड किया जाएगा और आरआरसी की वेबसाइट पर आपको यहाँ पर लिंक जारी कर दिया जाएगा कब आपको क्या जाना है। तो आप अपना मेल चेकआउट करते रहें, आपको मेल के माध्यम से सूचित किया जाएगा। और आप लोग इसके आधार पर यह लगा सकते हैं कि गैस जिस तरीके से eastern railway अब तेज़ी से वर्क कर रही, तो इसी के रिगार्डिंग आप जो सेशन जो बाई दो हज़ार तेईस बाईस और तेईस के लिए जो फॉर्म फिलअप किया गया है उसका भी पैनल लिस्ट डीवी के लिए आ सकता है, क्योंकि eastern railway बहुत तेज़ी से वर्क इस समय कर रही है। इसके आधार पर यह तर्क लगाया जा सकता है कि आपकी भी पैनल जल्दी आ सकती है। यहाँ पर देख सकते हैं पूरा डिटेल में यहाँ पर मेरिट दिया गया। फिर भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो बेहिचक कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा, टोटली आपकी हेल्प एंड रिप्लाई की जाएगी। कीप एंड टच। धन्यवाद।